आज वो दिन आ रहा है, एक साथ लाखों लोग अपना भविष्य देख सकते हैं, अपने जीवन से संबंधित हर एक सवाल का जवाब पा सकते हैं।
ये ज्योतिष का युग परिवर्तन, युग परिवर्तन ज्योतिष का। तेरा हर एक दर्द मिटेगा, अमृत बनेगा अब विष का। युग परिवर्तन ज्योतिष का, युग परिवर्तन ज्योतिष का, युग परिवर्तन ज्योतिष का, युग परिवर्तन ज्योतिष का।
अब ये वाली जो मशीन है इसका नाम है AI Astrologer. ये आपको भारत देश के सारे एयरपोर्ट्स पे, रेलवे स्टेशन पे, मेट्रो स्टेशन पे आपको ये लगी हुई मिलेगी।
इतने सालों का संघर्ष, इतने सालों में अर्जित ज्ञान, शोध, अनुसंधान का रिजल्ट है AI Astrologer.
हजारों गुलाब के फूल अगर इकट्ठे किए जाएं और फिर उनका इत्र निकाला जाए तो कुछ बूंदें निकलती हैं। और ऐसा ही कई सालों तक कोई तप करे, तप करने के बाद, अनुसंधान के बाद जो इत्र रूपी ये AI हमारे सामने मशीन एस्ट्रोलॉजिकल आई है, ये उतनी ही जबरदस्त और उतनी ही अपने गुरुओं के आशीर्वाद से परिपूर्ण है।
AI जो astrologer है वो भी निश्चित रूप से ज्योतिष की दुनिया में एक मील का पत्थर साबित होने वाला है।
मेरे राम ने तो आज ये AI Astrologer बनाकर हम सबको एक एटीएम मशीन दे दी है।
गुरुजी ने जो ऐप का निर्माण किया है वो इतना सटीक निर्माण है कि आपके मन के जो प्रश्न है वो प्रश्न तुरंत ही आपके सामने वो लाकर खड़ा कर देता है।
gurudev जो मिले तो चमका मेरा।
Date of birth, time of birth, place of birth डाला और उसके अंदर मैंने एक प्रश्न डाला गुरुजी कि मेरा future कैसा होगा, तो तुरंत लिखकर वहां आ गया कि आपको सबसे ज्यादा मान और सम्मान मिलने के अभी योग चालू है। इतना गुरुजी का जो ऐप बनाया हुआ है वो सटीक है।
लोग अपने आप इसको देख करके अपना भविष्य स्वयं पूछने आएंगे। कारण ये है कि आपने देखा कितना इजीली ये कोई भी टैकल कर सकता है, कोई भी चला सकता है।
आप कहीं पे हैं, आपको कोई एक छोटे से क्वेश्चन का उत्तर चाहिए, AI Astrologer में जाइए, ये सब कुछ बताता है, ये सब जानता है।
जो वशिष्ठ साहब कर रहे हैं कि आपके मन में क्या हो रहा है, जो दुनिया के मन में हो रहा है, कहीं ना कहीं मेरे मन में भी हो रहा है, और उसको जानने का जो प्रयास है, तो मैं समझता हूँ कि ज्योतिष के क्षेत्र में ये क्रांति होगी।
बहुत खुशी हुई ये देखकर ये सॉफ्टवेयर वाकई में एक मील का पत्थर साबित होगा।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से आपके भविष्य का कथन किया जाएगा। निश्चित रूप से यह ज्योतिष के लिए, संपूर्ण सनातन धर्म के लिए सर्वश्रेष्ठ काल, सर्वश्रेष्ठ समय चल रहा है।
इसके माध्यम से भी जन जन कल्याण के लिए इनका सॉफ्टवेयर लोगों के घरों तक पहुंचेगा और ज्योतिष की प्रचार प्रसार में अपना अहम योगदान और भूमिका अदा करेगा।
gurudev G D Vashishtha द्वारा जो ऋषि इंटेलिजेंस को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कन्वर्ट करके जन सामान्य के सामने आज प्रस्तुतिकरण किया गया है, जो Launch किया गया है, वो न सिर्फ अद्वितीय है, न सिर्फ ऐतिहासिक है, बल्कि मैं समझता हूं ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि ज्योतिष विज्ञान के क्षेत्र में एक क्रांतिकारी कदम है gurudev वशिष्ठ जी का।
ये ज्योतिष हर वो परेशान बच्ची का माँ बाप, भाई बहन बनेगा, दोस्त बनेगा और अब ये बच्चियाँ ना डिप्रेशन में जाएंगी ना परेशान हों।
ये तो मुझे कोई जिनसा लगता है कि इससे पूछो बता क्या होगा, ये कहता मेरे सामने आ मैं बताता हूं क्या होगा। हो सकता है कल ये एक और मशीन का भी inauguration कर दें। ऐसे व्यक्ति को रीड करना इतना आसान थोड़ी है, पर ये यहीं पर चुप नहीं बैठेंगे। हो सकता है कल आपको एक ऐसा चश्मा पहना दें जिसमें आप ग्लोब में कहीं भी हो, लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड कुछ भी हो, ये वहां आपके घर जाके मीटिंग भी कर सकते हैं, बिना वहां जाए ऐसी मशीन भी ला सकते हैं। मैं कामना करता हूं जीडी वशिष्ठ जी से कि ये तो काम भाई आप ही करोगे।
ज्योतिष के एलन मस्क है, ये कभी अपने लिए नहीं सोचते, पहले दूसरे के लिए सोचते हैं, फिर अपनी सोच को शुरुआत करते हैं।
gurudev ने जो एक ऐसी then हमें दी है जो टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई है, इन्होंने ज्योतिष को बहुत आसान कर दिया है। ऐसी then जो इन्होंने जगत को दी है, इसके लिए मैं इनको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं।
आने वाले सौ साल तक नहीं, हजार साल तक AI आपकी काम करती रहेगी। ऐसी शुभकामनाओं के साथ जय श्री कृष्ण।
ये ज्योतिष का युग परिवर्तन, युग परिवर्तन ज्योतिष का। तेरा हर एक दर्द मिटेगा, अमृत बनेगा अब विष का।
युग परिवर्तन ज्योतिष का, युग परिवर्तन ज्योतिष का, युग परिवर्तन ज्योतिष का।
AI Astrologer दुनिया का आईना है, खुल के आईना सामने आएगा कि आपके साथ ये घटना घटने वाली है।
बहुत बड़ी क्रांति लाएगा और पूरा जीवन सुखमय बनाने में बहुत बड़ा हाथ इसका होगा।
AI Astrology का जो सिस्टम है इसको कौन नहीं जानेगा, आप ये बता दीजिए, इसको पूरा ब्रह्मांड जानेगा।
इसमें सिर्फ बर्थ चार्ट हमने डालना है, अपनी बर्थ डिटेल डालनी है, उसी से ही हमें सब कुछ पता चल जाता है कि हमारे बारे में सारे क्वेश्चन, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस कवर हो रहे हैं इसमें। तो it's a revolution.
आने वाले टाइम में लोग हर काम इससे कंप्यूटर से ही पूछ के करेंगे, ये AI Astrology से पूछ के करेंगे कि आगे हमको क्या करना है और कैसे चलना है।
AI जो है एक तरह का रेवोल्यूशन है, राइट, और ये कहीं ना कहीं सक्सेसफुल ही होगा इस क्षेत्र के लिए। लोग नॉर्मली इसमें कुछ भी अपने भविष्य इन future predictions के लिए जैसे बहुत ज़्यादा आतुर रहते हैं, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगा लोगों को। मतलब they will you know like they will have a great vision about their future. इतना परेशानी से uh, लोग भटकेंगे नहीं।
AI Astrologer हमारा भविष्य है, क्योंकि हम भविष्य अब तक तो मतलब जो है सारी चीज़ें अपने अपने अलग अलग तरीके से निकाल रहे थे, लेकिन इसके अंदर सब कुछ समाहित है। हमें कोई भी प्रश्न चाहिए, किसी का भी आंसर चाहिए, एक सेकंड में आप निकाल लेंगे।
वो चीज़ दे दी है कि जो भी प्रश्न आप करेंगे उसका जवाब तुरंत आपको मिलेगा। Astrology की एक बहुत बड़ी उपलब्धि है।
तो आज गुरु वशिष्ठ जी ने हमें तोहफा दिया राम के आने पे कि ये इंटेलिजेंस जो हमें दी है, we are very much thankful to Guru ji कि ये जनमानस के लिए बहुत बड़ी क्रांति होगी।
जय माता की। आज तो वैसे हमारे रगों के रग रग में से एक आवाज़ और निकलनी चाहिए, और जो हमारे प्रभु विराजमान होने वाले हैं उनको याद करना कैसे भूले, तो दोनों हाथ उठा के जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। ये आज का दिन देखिए कैसे भोलेनाथ मुझे ज्ञान देने वाले, माता रानी मुझे शक्ति देने वाली, और भोले के पुजारी श्री राम का दिन भी अगला दिन है, तो शायद ये हमेशा याद रहे कि इस दिन AI Astrologer आया था, इस दिन लाल किताब अपने वशिष्ठ ज्योतिष का प्रकाश दुनिया के अंदर फैलने फैलाने के लिए परमात्मा ने ये दिन चुना। तो यानी बाईस तारीख को रामलला जी विराजेंगे, इक्कीस तारीख को हमें समय मिल गया, ये इक्कीस और बाईस मिलकर के आने वाले समय में पूरी दुनिया का कल्याण करेंगी और सबको सब कुछ।
बहुत ज़्यादा दिल में जब दर्द बढ़ गया था ना, जब कोई मेरे पास आता था और कैसे कैसे दुख बता करके वो रोता था, लगभग उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक हर जो क्लाइंट मेरे पास आता था उसके दर्द में डूब करके मैं स्वयं भी, मैं उसकी कुंडली भी देख रहा होता था और स्वयं रो भी रहा होता था और ये कहता था, परमात्मा इतना दुख क्यों बना रखा है, जितने दुख हम गिन नहीं सकते उससे कहीं ज़्यादा दुख तो धरती पे व्याप्त है। और सबका दुख इतना अलग होता था, इतना अलग होता था कि ऐसे एक दो सवालों में तो समेटा ही नहीं जा सकता। तो ये व्यथा के साथ मैं रिसर्च करता गया करता गया, दो हज़ार पंद्रह में जाकर के वो कंप्लीट हुई, आप सबको पता है। उसके बाद मैंने दिया भी, लेकिन जिस तरीके से देना चाहिए वो मेरे को परमात्मा ने अब दिया पिछले चार साल। मेरे पास बच्चों का, छोटे छोटे बच्चों का इतना विश्वास बन गया मेरे पे पिछले लगभग आठ साल से। जब भी नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी आता है, मेरी क्लाइंटेशन के अंदर अस्सी परसेंट बच्चे सत्रह साल की उम्र से लेकर के और बीस साल की उम्र तक के होते हैं। करियर के लिए मेरे पे भरोसा करने लगे। और आज की डेट में मेरे को ये बताते हुए खुशी है कि हज़ारों हज़ार वो बच्चे हैं कि जिनको मैंने जो करियर बनाया वो आज उसमें कामयाब हैं। और वैसे लेकिन मैं परमात्मा का बंदा इससे सेटिस्फाई नहीं होता था। मैंने कहा, एक ही बात सोचता था कि परमात्मा अगर तेरी ये धरती है और तू ही मुझे ज्ञान देने वाला है तो मेरे से कुछ ऐसा करवा कि एक समय के अंदर लाखों लोग अपने बारे में जान के अपने कंफ्यूजन खत्म कर सके और अपने दुख खत्म कर सके। बस इसी सोच के साथ बढ़ा तो आज वो दिन आ रहा है कि एक साथ लाखों लोग अपना भविष्य देख सकते हैं, अपने जीवन से संबंधित हर एक सवाल का जवाब पा सकते हैं। janam kundali में पहले बना के देता रहा हूं आपको, लेकिन हर कोई नहीं समझ पाता था, हर किसी के लिए बहुत टफ होता था। कहने का मतलब ये है कि चालीस परसेंट लोग समझते थे, साठ परसेंट को ऑफिस में आके समझना पड़ता था। लेकिन ऐसी मेरे प्रभु ने माया रची, ऐसी माया रची कि इसका एक ऐसा तरीका बताया। हम लोग अभी जब पुष्कर सिंह धामी जी ने मुझे ब्रह्मा अवार्ड दिया ये लास्ट मंडे में, वहां पर ग्राफिक ईरा यूनिवर्सिटी के अंदर सारे बच्चे ही थे।
वहां पर तीन gdvashist बैठे। ये पहली बार हुआ कि तीन gdvashist बैठे, एक मैं स्वयं और दो AI Astrologer. और मजे की बात क्या हुई कि मैंने दो दिन के अंदर आठ घंटे के अंदर मैंने लगभग एक सौ साठ लोग देखे, क्योंकि बीच में उठना भी पड़ता था, बहुत कुछ था। और हम तीनों ने मिलके दो दिनों के अंदर आठ घंटे में बारह सौ बासठ लोग देखे। लेकिन जब देखा ये तो मैं वॉशरूम के लिए गया, वापस आ रहा था, चार बच्चियां छोटी उम्र की जो उस यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, तो वो अपनी पी डी एफ पढ़ रही थी। मैं उनके बीच चला गया, मैं कहा बेटा, मैं कहा ये कैसा लगा? तो एकदम घबरा गई। सामने आ गए gurudev, मैंने तुम्हें बताना पड़ेगा कि कैसा लगा। तो उनमें से एक लड़की ने बोला, कहती gurudev मैं बताऊं? मैं हाँ बेटा तू बता। कहती मैं परेशान थी, कहती मैंने अपने क्वेश्चन पूछे, कहती मैंने क्वेश्चन अपने करियर का पूछा, वो हूबहू वही निकल के आया कि जो मैं कर रही हूँ। कहती मेरा वो डर ही खत्म हो गया, कंफ्यूजन खत्म हो गया। कहती दूसरे क्वेश्चन के अंदर मैंने अपना future का पूछा, कहती उसके अंदर मेरी समृद्धि अच्छी लिखी है, लेकिन साफ लिखा मेरी माँ बीमार है और उसके कारण बहुत परेशानी। कहती पिछले दस साल से मेरी माँ बीमार है, कहती इसने ये बताया। कहती उसका उपाय भी दिया। कहती उससे भी बड़ी बात, कहती हम लड़कियां हम तो कई बार अपनी सोच में ऐसे फंस जाती हैं कि हम अपनी सगी सहेली को, माँ को, बहन तक को नहीं बता पाती कि हमारे साथ क्या चल रहा है और किस परेशानी में हम हैं। कहती gurudev रो पड़ी। कहती इससे मैंने जितने सवाल पूछे मेरे को ऐसा जवाब मिला कि अब मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये ज्योतिष हर वो परेशान बच्ची का माँ बाप भाई बहन बनेगा, दोस्त बनेगा, और अब ये बच्चियां ना डिप्रेशन में जाएंगी ना परेशान होंगी। क्योंकि ये सच है। एक लड़की हमारे यहाँ के जिस तरह के संस्कार हैं, जिस तरह का समाज है, वो खुल के कुछ भी नहीं बोल पाती, कुछ नहीं कर पाती, और या तो बागी हो जाती हैं या अंदर घुटने लग जाती हैं। तो बेटा ये तो बच्चियों के लिए तोहफा ये बनने जा रहा है। और इसके बाद वहां पर जो उनके अभिभावक आए हुए थे, उनके माता पिता आए हुए थे, उन्होंने जब उसमें से अपने सवाल जवाब पूछे, जब उन्होंने अपने सवाल जवाब पूछे, वो इतने प्रसन्न थे, इतने प्रसन्न थे, मैं आपको बता नहीं सकता कि किस तरह के।
वहाँ ये हुआ। और जो सबसे बड़ी बात, वहाँ पर जब राज्यपाल जी आए थे उत्तराखंड के, उनको जब बताया, मैंने दिखाया कि ये क्या है, तो उन्होंने क्या क्या बोला मेरे बारे में आज आप स्वयं सुनेंगे। और सबसे बड़ी बात एक ही कि दुनिया के अंदर जो ये कहते रहे कि हम आगे हैं, हम साइंटिस्ट हैं, हम दुनिया को चलाते हैं, उनको ये नहीं पता कि हमारे तो बुजुर्ग हजारों हजार पहले सालों से दुनिया को चलाने की विधि दे चुके हैं। ये तो बेचारे खुद ही इतने साल नहीं हुए इनको कि ये अपने आप को साइंटिस्ट बोल सके। हमारे तो साइंटिस्ट भी लाखों साल पुराने रहे हैं जिन्होंने वेद लिखे।
कि वशिष्ठ जी ने कहा, उन्होंने भारत की सभ्यता, संस्कृत, विद्या, ज्ञान को technology, artificial intelligence, machine learning, deep learning, digitization, इन सब से जोड़ा।
मैं एक ही बात मानता हूं कि astrology सिर्फ साइंस है, साइंस है, साइंस है, वेदों का चक्षु है। और जो इंसान एक अच्छा astrologer नहीं है, यानी कि वेद पढ़ने के वाले के पास अगर आंखें नहीं है, तो अंधा आदमी कैसे इतने बड़े वेद को, इतनी बड़ी साइंस को पढ़ सकता है। इसीलिए वेद पढ़ने वालों को पहले astrologer होना बहुत ज़रूरी है। और यही चीज़ आज मैं प्रदर्शित करने वाला हूं आप सबके सामने। आप अभी अपने बारे में जो मर्जी जानना, सारे सवाल आपके सामने आएंगे। एक मिनट की बात और कहता हूं, वहां बच्चे ये कह रहे थे कि जैसे मशीन में date of birth, time, birth place डालते हैं, ये हमारे माइंड को रीड करना शुरू कर देती है और वही सवाल लाके सामने डाल देती है। और जबकि ऐसा नहीं है, हम सिर्फ प्रेजेंट टाइम के अंदर वो दे रहे हैं और इसको दर्शन करते हैं। पहले हम अभिजीत मुहूर्त का स्वागत कर ले और उसमें ये आप सबके सामने मैं पेश कर लूँ। मैं चाहता हूँ कि आप सब लोग आइए मेरे साथ और इसके लिए अब ये पूरी दुनिया के सामने आप लोग प्रदर्शित करिए अपना ये विज्ञान, अपना ये आपका ज्योतिष और अपना ये सब कुछ जो आप पूरी दुनिया का होने जा रहा है, और इस सब के आप साक्षी बने क्योंकि ये आप ही का है। आइए प्रभु, आइए।
ये ज्योतिष का युग परिवर्तन, युग परिवर्तन ज्योतिष का। तेरा हर एक दर्द मिटेगा, अमृत बनेगा अब विष का। युग परिवर्तन ज्योतिष का, युग परिवर्तन ज्योतिष का, युग परिवर्तन ज्योतिष का, युग परिवर्तन ज्योतिष का।
बिगड़ गई जो बात बनेगी, बात वो हाथों हाथ बनेगी।
बड़ा इजी सॉफ्टवेयर दिया और इसके लिए जो ये नया इन्होंने मशीन निकाली है जिसे ए टी एम की तरह कहीं भी इंस्टॉल किया जा सकता है और इसके अंदर अपना फीस पे करके जो जवाब लिया जा सकता है, कितना इजी। अगर रात को भी प्रॉब्लम आ रही है तो किसी astrologer को कंसल्ट नहीं करना, you go to the machine.
Astrologer भी कई बार घबरा जाता है क्लाइंट आने पे कि क्या करूं, उसके लिए गुरुजी ने हमें एक फार्मूला दिया, ट्रिक दिया है, कुंजी दी है।
गुरुजी ने जो आज ये बनाया है ना, तो ये इंडिया में नहीं, ये पूरे world में, जैसे कि उन्होंने बताया कि पूरे world इसको फॉलो करेगा और वो दिन ज़्यादा दूर नहीं है।
जो मन में चाह होती है कि हाँ भाई जो हम सोच के आते हैं बिल्कुल वैसे ही लिखा हुआ आता है और वैसे ही prediction सारी होती है और उसके नीचे उपाय दिए होते हैं, अपना उपाय कर ले प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है।
अगर सपोज किसी को बीमारी का है योग और उसको बीमारी लगने वाली है तो ही he or she can check it very well. तो ये बिल्कुल परफेक्ट सॉल्यूशन है और I think ये मैनकाइंड के लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है।
बिल्कुल hundred percent accuracy, hundred percent. Even आप इसे यूँ कहिए कि एक तरह से ए टी एम है, ये आपकी लाइफ का ए टी एम है, आपके क्वेश्चंस का ए टी एम है, जहाँ पर ए टी एम में पैसे निकलते हैं या आपकी लाइफ निकलती है या आपके क्वेश्चंस के आंसर निकलते हैं।
जैसे कि हम आगे का मार्गदर्शन देख सकते हैं कि कौन क्या बनेगा, कौन कौन सी फील्ड में सक्सेस है। अगर कोई देख लेगा कि मैं इस फील्ड में सक्सेस हूँ तो उसे किसी चीज़ की प्रॉब्लम ही नहीं होगी। तो इसलिए वह ऑक्यूपेशन देख सकते हैं सब अपना और आगे जो भी future है वो अपना पता कर सकते हैं।
AI Astrologer के जरिए हम बहुत आसानी से प्रेडिक्शन कर सकते हैं, क्योंकि सब कुछ गुरुजी ने इस मशीन में ही फीड कर दिया है। जो आज तक हमें मैनुअली मेहनत करनी पड़ती थी वो काफ़ी कम हो जाएगी।
एक्यूरेट वही डेट्स निकल के आती हैं। जेम स्टोन पूछो वही जेम स्टोन बताता है आपको, जो बिल्कुल एक्यूरेट आपके लिए सही होते हैं। तो मुझे बहुत अच्छा लगा और जो भी इसे यूज़ करेगा उसे अपनी लाइफ के बिल्कुल एक्यूरेट क्वेश्चन के एक्यूरेट आंसर मिलेंगे।
टॉप क्लास है, वर्ल्ड क्लास इन्वेंशन है, because आज के टाइम में जो टेक्नोलॉजी है, जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन सॉल्यूशंस हैं, वो एक कॉमन नीड हो गई है। और अगर हम रीच की बात करें तो जो ये टूल है, जो ये इन्वेंशन है gurudev का, वो बिल्कुल परफेक्ट सॉल्यूशन है फॉर एनी इंडिविजुअल।
मुझे लगता है कि बाकी लोगों को astrologer की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि AI के अगर सामने अगर आप आ गए हैं और आपने अपना डिटेल डाल दिया है तो it means fantastic results.
तो बच्चों को बहुत हेल्प मिलेगी आगे जाके भविष्य में, जो भी उनके लिए नेगेटिव पथ जो वो अपनाने वाले हैं उनको पहले अगर पता चल जाएगा कि आपको ये दिशा आपके लिए ज़्यादा अच्छी है और ये दिशा ख़राब है, तो हम उन्हें अच्छी दिशा देने में सक्षम रहेंगे through this A I astrology.
Predictions ninety nine point nine percent accurate हैं एंड जो इनकी predictions हैं वो उस लेवल पे जा रही हैं कि एक पर्टिकुलर टाइम जोन प्रोवाइड कर रही हैं।
अब ये वाली जो मशीन है इसका नाम है AI Astrologer. ये आपको भारत देश के सारे एयरपोर्ट्स पे, रेलवे स्टेशन पे, मेट्रो स्टेशन पे आपको ये लगी हुई मिलेगी।
इतना बड़ा सम्मान आज तक astrologer को नहीं मिला था जो अब मिलेगा। अब जितने विदेशी आएंगे हमारे एयरपोर्टों पे उतरेंगे, वो इससे अपनी किस्मत का फैसला करके फिर आगे बढ़ेंगे। ये विदेशियों को जब ये तोहफा मिलेगा, वैसे मैं बता दूं कनाडा और अमेरिका में हमारा टाई अप हो चुका है, ऑस्ट्रेलिया और यू के में अगले हफ्ते होने जा रहा है, तो आप विदेशों में भी जाओगे तो आपको ये मशीनें मिलेगी। ये जो मशीनें हैं ये हमारे astrologer भाइयों के लिए, वो इस मशीन के माध्यम से अपने संस्थान के ऊपर इसे रख करके अपने आए हुए क्लाइंट को कहो कि भाई अपने आप सवाल पूछ ले, तेरे को जो चाहिए। उसकी पी डी एफ उसके फ़ोन में भी जाएगी। इसमें आप व्हाट्सएप नंबर डालो, पी डी एफ फ़ोन के अंदर, आप सब अभी पी डी एफ अपने घर लेकर के जाओगे। और ये जब होगा तो ये astrologer भाइयों के लिए है। वो प्लान क्या है बिजनेस डेस्क पे आपको अभी बताएंगे, पर आप सबके लिए ये खुशखबरी कि इसको लेने के बाद ना तो कभी इसे अपग्रेड कराना पड़ेगा, वो अपने आप होगा, और ना कभी रिचार्ज करवाना पड़ेगा क्योंकि ये पहले ही रिचार्ज से भरा पड़ा है। और ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी, ये इसमें तो है ही, astrologer भाइयों के लिए अगले महीने उनके फ़ोन में भी देने जा रहा हूं, ताकि वो अलग जाके कमाए और उनके संस्थान पे बैठी हुई ये मशीन अलग कमाए। ये करने जा रहा हूं। तो अब आप लोग एक स्थान पे बैठ करके खुद काम करिए और दूसरे स्थान पर दो तीन चार आपके नाम के ये बैठा करके और अलग अलग जगह बैठ करके कमाइए। ये सारे astrologer भाइयों के लिए है। बोलो जय माता की। <laughs> जितने आए हो आज जो साक्षी बने हैं वो सब पंद्रह पंद्रह बीस बीस के ग्रुप में आएंगे और हम सब के साथ आप सबकी फोटो होगी, ताकि ये दिन यादगार रहे और हर किसी के घर में हो ये दिन कि इतने गुरुओं के बीच में हम भी गए थे, ये यादगार काम करके आए थे। क्योंकि अगले एक हज़ार साल तक ये वशिष्ठ ज्योतिष अब दुनिया के अंदर चमकेगा, पढ़ा जाएगा, देखा जाएगा। जय माता।
ये मॉडल ही वैसा तैयार किया गया है जिसमें कि हर बंदे को, हर कोई भी आदमी अपनी घर बैठे, उसको ज़रूरत नहीं ना, because जैसे गुरुजी ने बोला है, गुरुजी एक बहुत सारे लोगों को नहीं दे सकते, पूरे अगर दुनिया का भला करना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो उन्होंने वो सिस्टम बना दिया है।
एक तरह से astrology के क्षेत्र में क्रांति आ जाएगी, बिल्कुल बिल्कुल अपडेट है, नया है, तुरंत के तुरंत है, किसी को कहीं इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है।
AI astrology जो है it is very simple. आप कहीं भी आप मोबाइल में अपने डाउनलोड कर लीजिए, जो क्वेश्चन है वो नॉमिनल चार्जेज हैं, आप पे करिए, देख लीजिए।
मैं कहता हूं अगर सौ में से नब्बे परसेंट भी इसने दे दिया, पिछहत्तर परसेंट भी दे दिया, तो पिछहत्तर प्रतिशत आपके जीवन के कड़वे सच जो आपके प्रश्न हैं उनके उत्तर यहां मिलते हैं।
निश्चित रूप से यहाँ से ज्योतिष को एक नई दिशा और दशा प्रदान होगी।
हर प्रश्न एकदम एक्यूरेट आया, मतलब नाइन्टी हंड्रेड परसेंट आया है, हंड्रेड परसेंट है।
हमें ऐसा लगा कि जैसे के बी सी वाला जो मशीन होती है ना, सबका मन करता है कौन बनेगा करोड़पति में जाने, बिल्कुल वैसा लगा कि क्वेश्चन आंसर्स आपको AI मशीन ही बता रही है, तो बहुत अच्छा लगा मुझे अभी तक का एक्सपीरियंस। तो
ये AI Astrologer ऐसे भी मदद करेगा कि बहुत से बच्चे जैसे चाहते हैं कि हम किसी को ना बताएं, कुछ भी मतलब सीक्रेट रखना चाहते हैं, तो वो उसमें अपने आप डाल के अपने आप देख सकते हैं।
वही क्वेश्चंस थे जो मेरे मन में चल रहे थे और उन्हीं का ही परफेक्ट आंसर मुझे मिला। जैसा कि मेरा बेटा आजकल प्रॉपर्टी में काम कर रहा है, तो मशीन ने भी यही निकाला कि प्रॉपर्टी में ही बेटे को कमीशन से फ़ायदा होगा।
AI के बारे में कई प्रकार की भ्रांतियां हैं कि ये मन को, आपकी मन स्थिति को पढ़ लेता है AI जो टूल है, और ज्योतिषी जो है वो मन का ही उपचार करता है।
पूरा क्लीन मतलब पारदर्शी विद्या है ये गुरुजी ने जो हमारे लिए तैयार की है कि शीशा जैसे आईना हमें दिख जाता है कि भाई हमारा आगे future कैसा है, हमारा आगे क्या होने वाला है और वर्तमान में हमें किन किन परिस्थितियों से गुजरना पड़ेगा। फिर गुरुजी ने उसके उपाय भी दिए हैं, उपाय भी शास्त्र सम्मत हैं और सटीक उपाय है।
बहुत अच्छा आइडिया निकाला है AI बनाने का, जिससे हम लोगों की काफ़ी हेल्प होगी। एज अ astrologer मैं ये चीज़ देख रही हूँ कि अगर हम ये मशीनें यूज़ करते हैं तो हमारे लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा।
Ai Astrologer अपने आप में एक बहुत बड़ी ब्रांड बनने जा रही है। जो भी यहाँ पे सवाल मैं देखा है, मैंने खुद ने भी यहाँ पे चेक किया है मशीन से, और बिल्कुल सटीक हंड्रेड परसेंट।
AI के द्वारा astrology के लिए एक इतना बड़ा प्लेटफॉर्म निकाला है कि जो आजकल लोग परेशान होते हैं, क्योंकि आने वाला ज़माना इसी का है। तो astrology में आजकल तो पलक झपकते ही astrologer हैं, लेकिन फिर भी लोगों को सही सजेशन नहीं मिल पाता। तो ये AI astrology एक ऐसी चीज़ है कि जो लोगों को उनके भविष्य, वर्तमान और भूतकाल तीनों के बारे में बताए, उनके जीवन में क्या घटना है, ये AI से मालूम होता है।
सबसे बेस्ट चीज़ यंगस्टर और टीनेजर्स के लिए ये है जो सोशल मीडिया एप्लीकेशंस पे अपडेट्स रहते हैं, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट्स, कुछ भी। अब वो जब भी कुछ भी अपने बारे में प्रिडिक्ट करवाना चाहते हैं, courses, government jobs, something issues, family crisis, love and relationship specific आजकल के बच्चों के लिए, तो वो घर बैठे हुए अपनी चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, ना कि किसी के पास twenty four into seven time निकाल करके कंसल्टेशन के बजाय। इस चीज़ से बच्चे क्लैरिफाई ये कर सकते हैं कि ये जो चीज़ है उनकी लाइफ को कितना बदल देगी।
AI astrology यंग जनरेशन को एम्पावर करने में काफ़ी हद तक हेल्पफुल साबित होगी, क्योंकि इससे उन्हें अपने future के बारे में एक हिंट मिल जाएगा कि उन्हें किस टाइप से किस लाइन में जाना है।
जिनको एक सटीकता चाहिए, जो एक्यूरेसी चाहिए, वो हम उन्हें देने में कामयाब हो पाएंगे। हमें भी सीखने को मिलेगा और उनको भी इसका पूरा लाभ मिलेगा।
इसमें सबसे बड़ी बात जो है कि astrology को मॉडर्न टेक्नोलॉजी से जोड़कर एक प्रोसेस को काफ़ी इजी कर दिया गया।
और ये इजी एक के लिए नहीं है, पूरे नेशन के लिए है, पूरे विश्व के लिए है। ये मशीनें जहाँ भी जिस जगह पे भी लगेंगी, हर कोई अपना टाइम, डेट, बर्थ प्लेस डाल के अपना जो भी पूछना है वो क्वेश्चन पुटअप कर सकता है और उसको उसका माकूल जवाब भी मिलेगा।
यूथ जो है वो इंटेलिजेंस की तरफ ही भागता है, राइट right? तो it is a combination with like ancient period with the youth one.
जैसे मैंने बोला कि मैं I T person हूँ and I am into machine learning and A I. So when I came here, I came to know that uh, this astrological software is based on the artificial intelligence and machine learning. After checking it, I find it really interactive and uh, very useful for people. So all those people who are looking for better future and they want to know about themselves, they can very well uh, put their information in it, and they will be able to know that uh, uh, what, what is there for them in the future.
मैंने व्यवसाय के लेकर जो है एक प्रश्न उसमें डाला था, तो उसके लिए मेरा निकल के आया कि आप जो है इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह का व्यवसाय कीजिए, और जो कि उचित ही था। तो मुझे अच्छा लगा कि बिल्कुल ही मेरे अनुरूप जो है उसका जवाब था।
डेफिनेटली AI ने मेरे क्वेश्चंस के आंसर्स दिए हैं एंड काफ़ी हद तक वो जो आंसर्स थे वो सटीक मैं बोलूँगी, जिससे कि वो सटीक रहे हैं। And this is a very very good and very very informative step towards technology. Technology के थ्रू astrology में जो स्टेप आया है, that's really very appreciable we can say.
वहाँ अपने बिल पे किया और अपनी रेमेडी ले ली। That is tremendous good, मतलब बहुत बड़ी चीज़ है। और मेरे ख्याल से ऐसे नहीं हिंदुस्तान को विश्वगुरु बनना, इन्हीं ऐसे संत महात्माओं की कृपा से जो लोग इस रेवोल्यूशन को ला रहे हैं।
मतलब मैंने एक क्वेश्चन अभी यहाँ पे देखा है तो मुझे मतलब पता चल गया कि ये सच्चाई है
और जो मन में था वही निकल के आ रहा है।
AI Astrology सब जानता है, आप पूछ के देख लीजिए।
ये आने वाले समय में जो है बहुत ही सुनहरा और बहुत ही उज्जवल भविष्य है। ये भारतीय संस्कृति की जो है ये बहुत अच्छी पहल है।
AI Astrologer सब जानता है, पूछ कर देख लो।
AI Astrologer सब जानता है, एक बार पूछ के देखे।
आए थे कुछ अरमान लेकर, जा रहे हैं एक खास पहचान लेकर। AI ने सिखा दी हमें वो बातें, इंसानियत का और ज्योतिष का पैगाम देकर।